तो भाई बहुत ही बुरा यहाँ पे ट्रैप हो चुके हैं एंड पैसा भी ऑलमोस्ट यहाँ पे 30 to 40% wipe out हो चुका है अडानी के शेयर्स में। तो ऐसे में अब हमें क्या करना चाहिए, हमें होल्ड करके रखना चाहिए क्या ये शेयर लॉन्ग टर्म के लिए अच्छे हैं? क्योंकि यही फीलिंग आती है यार, एक बार पैसा डूब जाए तो फिर यही मन में आता है विचार कि लॉन्ग टर्म के लिए रख दूँ या पैसा निकाल के चल जाऊँ। वैसे तो पैसा वही निकल ही कहाँ रहा है, लोअर सर्किट लग रहा है, तो कहाँ जाके लोअर सर्किट रुकने वाला है एंड कहाँ से जो है कि दोबारा पुल बैक मिल सकता है। तो यही सब जो आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो गाइस स्वागत है आपका अपने इस चैनल में फिर से एक बार, जिसका नाम है Vizu stock market hints. Video को स्टार्ट करें उससे पहले बता दो भाई, हैप्पीएस्ट माइंड की वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दी गई है, जो चेकआउट करना चाहता है जाके कर सकता है। And GR infra and clean energy में कौन सा बेस्ट आईपीओ है, इसमें आपको किस में अप्लाई करना चाहिए, क्या उसके पॉजिटिव ग्रोथ वगैरह, आगे क्या लिस्टिंग गेन वगैरह मिल सकता है, जीपीएम वगैरह, सब कुछ इसमें डिस्कस किया हुआ है, तो जाके चेकआउट कर सकते हैं। दोनों वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ, वरना वीडियो सेक्शन में स्क्रॉल कर लीजिएगा, इसको दिक्कत नहीं है। तो सबसे बड़ा सवाल है कि भाई अडानी के एक दो शेयर तो ऊपर जा रहे हैं बट बाकी सारे शेयर फॉल क्यों हो रहे हैं? तो इसके पीछे का आप अगर लॉजिक समझने जाएंगे तो ऐसा सिर्फ आपको टेक्निकल के चार्ट पे पता चलेगा। एंड पंटर लोग भाई, ऑपरेटर लोग जो है जहाँ पे भी एक्टिव रहेंगे वहाँ पे तो एक्टिव रहेंगे ही, बट अभी करना क्या है, ठीक है, अभी ऐसे सिचुएशन में हमें क्या करना है। उससे पहले भाई यहाँ पे एक रिपोर्ट आई है एंड ये कोई मतलब ऐसा नहीं है छुपाई हुई रिपोर्ट है, कहीं पे हिडन है भाई। इकोनॉमिक्स टाइम की वेबसाइट जो कि ऑफिशियली हर कोई ट्रेडर या तो आपने भी अपनी ज़िंदगी में वेबसाइट को खोला ज़रूर है एंड पढ़ा ज़रूर है आर्टिकल कोई ना कोई, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ बात की गई है and let me show you मैं कहाँ क्या दिखाना चाहता हूँ। ये देखो, Technical charts are showing a grim picture with analyst advising trader to press the exit button। भाई यहाँ पे इकोनॉमिक्स टाइम में लिखी हुई है ये बात एंड मैं बता दूं किसकी बात हो रही है यहाँ पे। ये देखो अडानी, ये देखो अडानी स्टॉक्स की यहाँ पे बात हो रही है। तो यहाँ पे टॉपिक पढ़ाता हूँ मैं, टॉपिक है ये देखो, Adani stock head for a crash, ठीक है। तो अडानी के लिए इन्होंने ये बात कही है यहाँ पे कि ट्रेडर यहाँ पे कह रहे हैं कि भाई आपको जो है एग्जिट कर लेना चाहिए एंड कहीं ना कहीं ये भी अपने आप में एक पैनिक सिचुएशन क्रिएट कर रहा है एंड लोग लगातार सेलिंग पे सेलिंग करते जा रहे हैं and obviously lower circuit hit हो रहा है। तो अब चलते हैं फटाफट से चार्ट्स पॉइंट, वहां पर जाके सारी की सारी शेयर्स की सिचुएशन समझने की कोशिश करते हैं एक बार। बट उससे पहले यार आप लोग के लिए मैंने एक Telegram चैनल बनाया जो कि फिलहाल फ्री है, बाद में इसको पेड कर जाएगा। तो कैसे ज्वाइन करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में जो चैनल है तो आपको आके खुद सर्च करना है Vizu stock market hints, ठीक है। 3.7K से ऊपर सब्सक्राइबर होंगे, फटाफट ज्वाइन कर लेना है एंड ज्वाइन करोगे तो लाइफ टाइम आपके लिए फ्री हो जाएगा। बट अगर आप बाद में ज्वाइन करें तो आपको कुछ यहाँ पे अमाउंट पे करना पड़ेगा एंड तभी आपको इसमें एंट्री दी जाएगी। यहाँ पे देखो भाई पर्सनली मैं कौन सी ट्रेड लेता हूँ, पर्सनली कौन सी शेयर बाई कर रहा हूँ या फिर कौन सा शेयर मुझे बढ़िया लग रहा है, किस रडार पे, ठीक है। एंड इक्विटी की कॉल्स रहती हैं सिर्फ एंड वो भी swing, positional, short term and medium term, मतलब होल्डिंग शेयर्स यहाँ पे जनरली रहते हैं, नो इंटरडे एट ऑल, क्योंकि मैं इंटरडे से ज़्यादा भाई इक्विटी में पोजीशनल वगैरह पे, स्विंग वगैरह पे बिलीव करता हूँ एंड बढ़िया पैसा हम बना रहे हैं भाई। देखो यहाँ पे भाई देखो शिवा मिल्स लिया था मैंने यहाँ पे मई 24 की कॉल है, ठीक है। शिवा मिल गिरा था, बल्कि मैं यहाँ पे जो है मैंने जितने पे भी लिया था उसके बाद ये शेयर गिरा था एंड लाइक 5 या 7% के आसपास गिर गया था ये शेयर। तो मैंने यहाँ पे क्लियरली बोला था I am personally not taking out even one share from my portfolio, ऐसे करके मैंने साफ यहाँ पे क्लियर लिखा था। एंड आज मैं देखोगे जून 7 का था वो, ठीक है, अभी एक महीना भी नहीं हुआ एंड एक महीना भी नहीं हुआ एंड रिटर्न देखोगे यहाँ पे 60.86%। देख लो भाई, आप सबके सामने यहाँ पे सब कुछ है। तो भाई यहाँ पे देख लो भाई, यहाँ पे क्लियरली आपका तुम्हारा भाई साफ साफ आगे सब कुछ बताता है भाई, इतने शेयर लिए हैं ये वो पूरा क्लियर बता भी देता हूँ, ठीक है। कोई पूछता है तो डायरेक्ट बता देता हूँ, वरना ग्रुप पे मैं काफ़ी बार तो पोस्ट कर देता हूँ कि भाई इतने शेयर ले रहा हूँ, ताकि आपको पता लग जाए हाँ भाई इतने शेयर लेने हैं, मतलब ज़्यादा क्वान्टिटी नहीं लेनी है शेयर की, तो इसलिए आपको आइडिया हो जाए। बाकी शेयर में मुझे बिलीव था एंड इसलिए मैंने जो है इसमें बढ़िया पैसा बना लिया एंड बढ़िया 60% रिटर्न मिले एक महीने से पहले पहले। तो ऐसे शेयर्स आपके साथ डिस्कस होते रहते हैं, तो फटाफट आगे ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जैसे मैंने बता दिया चल नहीं रहा है तो आगे खुद सर्च कर लो फटाफट, आओ आओ फटाफट ज्वाइन करो। देखो एक महीना ट्राई कर लो मेरे बोलने पे, नहीं पसंद आता तो छोड़ के चल जाना, सीधी सी बात है, बट एक महीना कमा के जाओगे ये मेरी गारंटी है भाई, तो फटाफट ज्वाइन करो। तो गाइस सबसे पहले आता है अडानी एंटरप्राइज पे। यहाँ पे अडानी एंटरप्राइज में मैंने यहाँ कहीं आपकी एंट्री करवाई थी, मुझे अभी भी याद है, यहाँ कहीं मैंने जो आपकी एंट्री करवाई थी इसमें, एंड मैंने उसी दिन कह दिया था कि भाई एग्जिट कर लेना। उसी दिन में इसने जो है यहाँ से भी अगर देखोगे मैंने 1200 नहीं कुछ अराउंड यार यहाँ पे एंट्री दी, 1250 पे I think मैंने एंट्री दी थी एंड यहाँ पे जो है एग्जिट भी करवा दिया, उसी दिन ही बोल दिया था मैंने एग्जिट कर लो। उसके अगले दिन भी गया था ऊपर, तो इस दिन भी मैंने बोला भाई प्रॉफिट बुक कर लो एंड उसके बाद एक कॉन्सोलेशन फेज में आया। अभी भी जहाँ से मैंने एंट्री दिलवाई है वहाँ से तो ऊपर ही है, बट स्टिल मुझे इसमें अभी भी कुछ चीज़ें सही नहीं लग रही हैं। अब लगता है उम्मीद है यहाँ से एक पुल बैक आ सकता है। अडानी एंटरप्राइज फिर भी ठीक लग रहा है बाकी सबके कंपैरिजन में, क्योंकि इसके पास बहुत सपोर्ट्स है नीचे, ठीक है। तो एज सच कोई इसमें बहुत बड़ी दिक्कत यहाँ पे आएगी नहीं, क्योंकि RSI already 44 हो चुका है। तो यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा अगर सपोर्ट भी लेना हुआ हो तो इसके आसपास ये सपोर्ट ले सकता है एक बार को, that is somewhere around 1335, ठीक है। यहाँ तक का जो है एक सपोर्ट बनता है इसका आता है, तो 1335 से ही दोबारा पल्ले ले सकता है। फ्रेश एंट्री की मैं बिल्कुल रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। 1335 इसका पहला सपोर्ट है एंड सेकंड सपोर्ट जो बनेगा वो गाइस यहीं पे इसका जो कैंडल का लो ब्रेक नहीं होना चाहिए, बस इतना ध्यान रखिए। 1200 थोड़ा क्लियर निकालने की कोशिश करता हूँ इसको, समवेयर अराउंड 1200 कितना है एग्जैक्ट ये, ओके तो 1200 आप मान के चलो, ठीक है। 1200 के नीचे क्लोज नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर 1200 के नीचे क्लोज करता है तो फिर एक भारी गिरावट आपको देखने को मिल सकती है। तो पहला सपोर्ट है भाई ये वाला एंड दूसरा सपोर्ट है भाई 1200 का, ठीक है। तो यहीं तक ये गिर सकता है मैक्स टू मैक्स, उसके नीचे मुझे पर्सनली लगता है अडानी एंटरप्राइज सब जाएगा नीचे, ठीक है। पर्सनली जो लग रहा है अभी फिलहाल की सिचुएशन देख के, ये सिर्फ सपोर्ट्स बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है, कोई ऐसा नहीं बता रहा हूँ कि भाई पिक करो बाई करो, बस आपको जो है एक बताने के लिए चीज़ें बता रहा हूँ, ठीक है। और टारगेट की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो देख लेना भाई कैंडल वगैरह सस्टेन करे, कंफर्मेशन करके साथ ही इसको बाई बाई करके चले। तो पहला जो इसमें रेजिस्टेंस रहेगा एक वो रहेगा 1569 का, मतलब 1570 के आसपास का एक रेजिस्टेंस है। इसमें कोई रिकमेंडेशन नहीं है भाई, ये मैं बार बार बोल रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि अभी मैं यही रिकमेंड कर रहा हूँ अपने सारे यूजर्स को, सारे जितने मेरे मेंबर्स वगैरह या फिर जितने भी फैमिली मेंबर्स वगैरह सबको मैं यही बोल रहा हूँ कि अडानी के शेयर से अब थोड़ा दूर रहो, आधा एक महीना रुक जाओ, बढ़िया लेवल्स कहीं पे मिलता है तो मैं खुद ही एंट्री दिलवा दूंगा, बल्कि खुद भी लूंगा एंट्री अगर मुझे लगता है ऐसा कुछ, ठीक है। अभी मेरे को फिलहाल सिचुएशन फिर भी अभी सही नहीं लग रही है, तो इसलिए बोल रहा हूँ भाई आधा एक महीना रुक जाओ अडानी के शेयर में, आप ऑलरेडी लेके फंस रखे तो वीडियो कंटिन्यू देखो, बहुत फायदा है। देखो पहला टारगेट रहेगा भाई 1570 का और दूसरा important resistance with the target रहेगा वो 1710 रुपये है, ठीक है। यही दो बस इंपॉर्टेंट ऊपर के रेजिस्टेंस है, जब तक इनको ब्रेक करके ऊपर नहीं जाता है, कोई छोटे मोटे रेजिस्टेंस नहीं है। मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे हो सकता है ऐसे आए फिर दोबारा पलट के नीचे चल जाए 1710 के आसपास से, तो ये देख लेना कि 1710 ब्रेक होता है नहीं होता है, ठीक है। ये इस शेयर पर तो इतनी वो नहीं आ रही है कंफ्यूजन। बट अगले शेयर पे चलते हैं फटाफट से। तो भाई अगला शेयर हमारे पास अडानी ग्रीन। भाई यहाँ पे तो तबाही मच गई है, मतलब क्या ही बोले भाई, 1400 से 1000 पे आ गया शेयर एंड अभी भी रुकने का नाम नहीं ले रहा है, सबसे बड़ी बात यह है। एंड अगर मैं मैकडी की बात करूँ तो मैकडी में अभी एज सच कोई भी बाई सिग्नल नहीं आया है। RSI अभी 31 के आसपास है, अभी भी 30 के नीचे नहीं गया है, बट हाँ अब RSI कमज़ोर हो रहा है। ओके क्या कर दिया मैंने, ओके हाँ RSI कमज़ोर हो रहा है यहाँ पे, तो मे बी पॉसिबल एक पुल बैक मिल सकता है, बट कहाँ से मिल सकता है उसको समझने की यहाँ पे कोशिश करते हैं। सबसे पहले देखो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे खड़ा ही है, कोई छोटा मोटा सपोर्ट नहीं है ये, ठीक है। 10-16 ये पहले भी यहीं पे आया था एंड यहाँ से बहुत बड़ी इसने ग्रीन कैंडल बनाई थी, बहुत बड़ा पुल बैक लिया था। तो मैं मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे दोबारा से जो है मंडे को एक ऊपर का मूव दे सकता है अगर देना हुआ तो, क्योंकि इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे खड़ा है। बट बिलीव में अगर इसके नीचे गया ना ये, तो फिर इसके लिए चीज़ें खराब हैं एंड फिर जो आपको आराम से वाला लेवल दिख जाएगा इसमें 992 का, ठीक है, नल की उसके नीचे पे चल जाएगा, ठीक है। तो 990 तक तो ये शेयर दिख ही रहा है अगर इसको तोड़ता है इंपॉर्टेंट सपोर्ट को। कोई छोटा मोटा सपोर्ट नहीं है ये, कोई अगर आप ऐसे सोचो बस इसी कैंडल की मैं बात कर रहा हूँ कि ये आए, नहीं, यहाँ पे भी इसने सपोर्ट लिया था, ये देखो, फिर यहाँ पे दोबारा इसने सपोर्ट लिया है, फिर यहाँ पे दोबारा इसने सपोर्ट लिया है, फिर दोबारा यहाँ पे सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। अब भाई देगा ब्रेकआउट किसी भी लेवल को। तो अगर आप वैसे थोड़ा चेक करते हो, अगर थोड़ा आप जानते हो इन सब बारों में, तो आपको पता है भाई ऐसे करके बन रहा है एंड उसके बाद एक स्मॉल सा बन रहा है एंड यहाँ पे भाई एक ब्रेकआउट पॉसिबल है, either upside either down side. अब ये देखना पड़ेगा हमें कि किस साइड का हमें ब्रेकआउट मिलता है। 2-3 दिन आपको 2-3 दिन में पता चल जाएगा भाई, और आएगा तो बहुत बड़ा ब्रेकआउट आएगा, ये भी भाई देख सकते हो आप यहाँ पे, ठीक है। बाकी ये डिपेंड करता है कि मार्केट अभी मंडे ट्यूसडे तो ठीक रहने का ही मेरे को उम्मीद है इसमें मार्केट अभी, तो उस हिसाब से अगर अडानी ग्रीन को बढ़ना हो तो बढ़ सकता है यहाँ पे। तो अब देखो इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे तो है ही यहाँ पे, ठीक है। इसके नीचे आता है 990 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट है एंड लास्ट सपोर्ट जो इसके लिए बचा है guys that is somewhere around 900, ठीक है। उसके नीचे तो वो नहीं लगता मुझे ये शेयर जाएगा, 900 तक लास्ट टू लास्ट ये फैल हो सकता है, बट अगर इसके नीचे गया तो तबाही हो जाएगी, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स मैं बता रहा हूँ, लेकिन मैं इस वीडियो में कोई लेवल्स नहीं दे रहा हूँ कि भाई बाई करना है बेचना है, सिर्फ इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट बता रहा हूँ इस वाली वीडियो में। एंड क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि आप लोग का क्वेश्चन था कि भाई कहाँ तक गिर सकता है, तो उसी के अकॉर्डिंग मैं ये बता रहा हूँ, ठीक है। कोई बाइंग एंड सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, आज तक मैंने किसी वीडियो में नहीं बोला, बट इसमें मैं कंपलसरी बोल रहा हूँ, लोग समझ जाते हैं कि भाई तू बोल रहा है भाई बेच दो यहाँ पे, ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं है, गॉट it, ठीक है। रेजिस्टेंस सपोर्ट जिसको समझ आता है उसको समझ आ रहा होगी ये वीडियो क्या बता रहा हूँ मैं इन चीज़ों में, ठीक है। अगले शेयर पे चलते हैं फटाफट से। तो भाई Adani Ports भी मैंने दिया था यहाँ पे, बट इसमें हमारा SL hit हो गया था, मैंने यहाँ पे दिया था एंड यहाँ कहीं समवेयर अराउंड 683 और 700 के आसपास शायद मैंने दिया था। उस दिन गया था, उसके अगले दिन भी ऊपर गया था, ये 800 तक चला गया था, बट उसके बाद यहाँ पे जो है उसके बाद तीसरे दिन यहाँ पे इसने SL hit कर दिया था। तो मुझे लगा था पर्सनली यहाँ तक जाएगा, बट यहाँ तक गया नहीं। मैंने शॉर्ट टर्म वाले को तो एग्जिट करवा दिया था, बट मीडियम टर्म वाले यहाँ पे फंस गए थे, तो फिर इसने जो है SL hit खा दिया हमारा। एंड यहाँ पे SL लिया था हमने 680 पे, वो SL hit हुआ एंड वहाँ से जो है इसने पलटी ले लिया। अब तो अभी तो उससे ऊपर है जहाँ मैंने दिया था, बट कोई बात नहीं, अब SL hit हुआ है तो हुआ है। अडानी पोर्ट सब मुझे सही लग रहा है यहाँ से। देखो एक जो है मतलब मैकडी में भी यहाँ पे बाइंग सिग्नल बनने वाला है, ये देखो मैकडी भी यहाँ पे जो है बाइंग सिग्नल बना रही है एंड ये भी RSI काफ़ी समय से कंसोलिडेट कर रहे हैं एंड एक साइड का ऊपर का लग रहा है, अब मूवमेंट इसमें आ सकता है अडानी पोर्ट्स में। एंड काफ़ी समय से कैंडल भी कॉन्सुलेट कर रही है, ठीक है। ऐसे अगर आप देखेंगे काफ़ी समय से वो कर रही है, कॉन्सुलेट कर रही है, तो आइदर साइड का ब्रेकआउट एंड मोस्ट वाली यहाँ पे चांसेस है कि अप साइड का ब्रेकआउट आ सकता है अडानी पोर्ट्स में। तो बाकी let's see, बाकी तो मार्केट ही बताइए। अब मैं इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस सपोर्ट की बात लेता हूँ। एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा गाइस इसका अराउंड this, that is 643 का, ठीक है। 645 से लेकर 643 तक का जो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन रहा है, यहाँ तक ये गिरेगा अगर गिरना हुआ, बट अब उम्मीद नहीं है मुझे इस लेवल पे ये दोबारा जाएगा 640 वाले, क्योंकि ये शेयर अच्छा है एंड लॉन्ग टर्म में भी इसने बहुत बढ़िया रिटर्न दिया है। तो इसको आप जो है बाइंग करने की रिकमेंडेशन नहीं है। अगर आप RSI MACD को समझते हैं, अगर आपके इंडिकेटर्स या फिर आपका जो है सेटअप आपको बोलता है बाई करने का, तो ज़रूर करो। एंड मेरे सेटअप के अकॉर्डिंग इसमें बाइंग बन रही है, ठीक है, बस इतना मुझे बताना है। बाकी इंपॉर्टेंट जो रेजिस्टेंस रहेगा, अगर टारगेट की मैं बात करूँ, अगर कोई लेता है यहाँ पे, फॉर एग्जांपल यहाँ पे कोई खरीद लेता है तो उसके लिए टारगेट रहेगा 755 का, ठीक है। 755 का टारगेट है, 710 पे आप जो बाई करके चल सकते हैं, 755 का टारगेट है, ठीक है। और ये स्विंग कॉल भी आप ले सकते हैं, ये सिर्फ उनके लिए जो रिस्की है थोड़े से, ठीक है। रिस्की अगर प्ले कर सकते हैं, अगर आप रिस्की भी नहीं है तो वो भी प्ले कर सकते हैं। मैं SL दे देता हूँ आप लोग के लिए, ठीक है। देखो बाई एट 710, ठीक है, और टारगेट रहेगा आपका 750। और SL देखो रिस्की कॉल है थोड़ा, मैं पहले बोल रहा हूँ, ठीक है, थोड़ी सी रिस्की कॉल है ये। और SL रहेगा गाइज आपका 684, ठीक है। जाओ अब एंजॉय कर सकते हो आप इसमें, ठीक है। और मेरे को पॉसिबिलिटी लग रही है कि यहाँ से ये ऊपर जा सकता है, ओके। तो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है 750, अगर क्रॉस करता है तो फिर एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे रेजिस्टेंस बनेगा अगला समवेयर अराउंड, अगर मैं ध्यान से देखूँ इसको तो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस अगला निकल कर आ रहा है इसका 782, ठीक है। अगर 750 को ब्रेक करके ऊपर को निकलता है तो 780 के लिए प्ले करिए आप, बट मेरी तरफ से रिकमेंडेशन नहीं, मैं बस बोलूँगा 750 पे एग्जिट कर लेना, ठीक है। मैं बस उनके लिए बता रहा हूँ जो फंस रखे हैं या फिर उनके लिए, तो 780 का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट बनेगा। And major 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 support जो बनेगा guys that will be somewhere around this and that is 800, ठीक है। 800 का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहेगा, पहले भी यहीं से जो इसने लिया था पुल बैक नीचे को, यहाँ से देख सकते हो ये 805 के आसपास है, 805 आप मान लीजिए, 805 का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस इसके लिए रहेगा। अब क्रॉस करेगा उसके बाद इसमें जो अगली मूवमेंट के लिए हम कुछ देख पाएंगे, ठीक है। ये तो थी अडानी पोर्ट्स की बात। तो अगला हमारे पास Adani Power. Adani Power में यहाँ पे जो एक पुल बैक आया है, पर्सनली मैंने यहाँ पे बाई किया था एंड मैंने आप लोग को बताया भी था, बट मैंने बोल दिया था कि भाई रिस्की कॉल है, तो मैंने अराउंड 1200 रुपये लगाए थे बस, ठीक है। एंड मुझे पता है बहुत छोटे रुपये है वो, बट खाली मैंने अपने टेस्टिंग के लिए एंड थोड़ा सा मतलब देखने के लिए तो मैंने उसमें बाई किया था। एंड मैंने बता भी दिया Telegram पे ओपनली बताया था Adani Power को ले रहा हूँ। एंड करंटली लाइक मुझे अभी अराउंड 10% का लॉस हो रहा है इस शेयर में। बिल्कुल सही सुन लो, 10%। अगर मेरा जो है ज़्यादा पैसा लगा तो ऑब्वियसली मेरा SL hit हो गया था एंड मैं यहाँ पे ऑब्वियसली एग्जिट करके निकल लेता, बट मैंने ये लॉन्ग टर्म के लिए लगाया था 1200 रुपये। तो अब मैं बस देख रहा हूँ इसमें कहाँ पे मुझे दोबारा इसमें बाइंग रिकमेंडेशन मिलती है। इसका तो मैं क्लियरली भाई आपको Telegram पे बता दूंगा, आप ज्वाइन कर लीजिए फटाफट से। तो यहाँ पे फिलहाल भी छोटे छोटे मैं बता देता हूँ, बाकी अगर लाइव अपडेट चाहिए होगा Adani Power के रिलेटेड तो भाई Telegram पर आपको मिल जाएगा। मैं पर्सनली क्या कर रहा हूँ इस समय कि Adani Power को बेच रहा हूँ या फिर इसमें क्वांटिटी ऐड कर रहा हूँ, इस पर बाई कर रहा हूँ दोबारा से, तो ऐसा कुछ होगा तो मैं Telegram पे अपडेट करूँगा, ठीक है।
इंपॉर्टेंट सपोर्ट या रेजिस्टेंस आप बोल सकते हैं इसको। एक यहाँ पे ये देखो, पहले भी जो इसने यहाँ पे पुल बैक लिया था, वही अडानी ग्रीन जैसा पुल बैक, वो इसी लेवल से लिया था 109 के लेवल से, एंड 109 के लेवल से इसने ऊपर को गया, बट इस बार जो है वो सस्टेन नहीं किया था ऐसा हमें लगा, इसने जिस हिसाब से कैंडल ब्रेक करी थी, बट वो सस्टेन कर रहा है। अब देखो करेक्ट 109 के आसपास आके इसने जो है अपनी वो क्लोजिंग दी है यहाँ पे। एंड अब देखना पड़ेगा मंडे को क्या ये इसके ऊपर सस्टेन कर पाता है 109 के ऊपर। अगर नहीं कर पाता है तो फिर दोबारा से भाई 100 के लेवल आपको मिलेंगे, जो कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ आपको क्या भाई मेरे को 100 का लेवल तो इसमें जाता हुआ दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ Adani Power से, तो भाई लेवल वगैरह ऑलरेडी है मेरे पास। मैं 100 पे पर्सनली जो है और शेयर्स ऐड करने वाला था, बाकी क्या करूँगा इस बार वो तो मैं भाई समय के साथ आपको बता दूंगा Telegram पर, ठीक है। बाकी इंपॉर्टेंट सपोर्ट इसका 100 ही है अभी भी, एंड 100 का सपोर्ट ब्रेक नहीं होना चाहिए, और 109 का भी इंपॉर्टेंट है ऑब्वियसली, ठीक है। 109 के ऊपर जब तक है तब तक मैं कुछ नहीं इसमें एज अ बियरिश साइन नहीं देखता हूँ, बट हाँ अगर ये क्लोजिंग दे देता है इसके नीचे यार देखो 100 रुपये के नीचे, तो फिर थोड़ी सी कंडीशन ख़राब हो जाएगी, एंड फिर हमें देखना पड़ेगा इसके अगले लेवल है 90 के फिर, ठीक है, यहाँ तक भी गिर सकता है, फिर बाकी देखेंगे जैसे भी इसमें सीन रहेगा। तो अभी मैं बोल रहा हूँ बाइंग सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है, ओनली मैं इसमें रेजिस्टेंस सपोर्ट की यहाँ पे बात कर रहा हूँ, कहाँ तक गिर सकता है, क्या टारगेट रह सकता है। टारगेट की बात करूँ तो भाई पहला टारगेट इसमें रहेगा गाइस आपका समवेयर अराउंड this, and चाहो तो इस पर आराम से आप प्रॉफिट बुक करना 125 पे, ठीक है। यहाँ पे भी 125 का जो है पहला टारगेट आ रहा है, एंड 125 के बाद कोई टारगेट के लिए प्ले मत करिए, इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है उसके बाद, एंड 133 का, तो जब तक 133 ब्रेक नहीं होता ऊपर की तरफ को तब तक इसमें प्ले मत करना, ठीक है। अगर ब्रेकआउट होता है यहाँ से तो फिर आराम से आपको जो है भाई ये वाले लेवल दिख सकते हैं एक बार को 152, ठीक है। 135 ब्रेक करते 150 के लेवल आपको आराम से दिख जाएंगे इस शेयर में, ठीक है। तो पर्सनली मेरे जो ये लगती है चीज़ें Adani Power में। अगले शेयर पर चलते हैं। तो अगला शेयर हमारे पास गाइज Adani Transmission, एंड इस पर तो हालत ख़राब है, एंड इसका तो मैं अभी भी कुछ नहीं बोल सकता भाई, इसने इंपॉर्टेंट लेवल्स को ब्रेक कर दिया ऑलरेडी। एंड मंडे को मुझे इसमें कुछ खास उम्मीद नहीं है, क्योंकि एज सच मैकडी में भी कोई सिग्नल नहीं है, अभी बियरिश ही सिग्नल बने हुए हैं। और RSI, हाँ RSI 30 के नीचे जा चुका है ऑलरेडी, 25 के आसपास, तो काफ़ी ओवरसोल्ड जोन में जा चुका है ये। एंड पुल बैक लेना है अब इसको, बाकी देखो कहाँ से पुल बैक लेता है। वैसे तो ऑलरेडी इंपॉर्टेंट सपोर्ट इसने ब्रेक किए हैं ये वाले, जो ये वाला लेवल था मैंने ये कहा था आपको पहले कि ये वाला ब्रेक नहीं होना चाहिए, 1100 वाला, हाँ 1100 का मैंने एक लेवल दिया था, वो बहुत आराम से ब्रेक हुआ, एंड 1100 तो क्या 1000 गया, 950 का लेवल आ चुका है अब तो। एंड थोड़ी कंडीशन इसके लिए ख़राब है वैसे भी। यहाँ पे अब 956 पे जहाँ पे खड़ा है ये भी एक सपोर्ट ही है एक्चुअली। यहाँ पे आप पुराने सपोर्ट्स अगर इसके चेक करेंगे, देखो यहाँ पे भी ये ऑलरेडी एक सपोर्ट पे खड़ा हुआ है, 956 का जो लेवल है, ध्यान से देखो आप, ये देखो 956 इंपॉर्टेंट सपोर्ट ही था ये भी, ठीक है। यहाँ पे इसने एक बार सपोर्ट लिया था कोई, और यहाँ पे एक बार लिया था, तो ऐसा कोई बहुत बड़ा सपोर्ट जोन नहीं है, बट हाँ एक नॉर्मल सा जोन है। बाकी मुझे पर्सनली लगता है कि मंडे में भी इसमें लोअर सर्किट लगा रह सकता है, और उसके बाद जो एक मेजर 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 सपोर्ट आएगा गाइस, एंड ये ब्रेक नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर ये ब्रेक हुआ तो कंडीशन खराब हो जाएगी, that is 860।
ठीक है। अगर मंडे को भी इसमें जो है गैप डाउन रहता है एंड गैप डाउन मतलब वही लोअर सर्किट रहता है तो आराम से ये शेयर आपको 860 भी मिल जाएगा, ठीक है। तो इसमें मैं पर्सनली नहीं बोलूँगा कि एंट्री वेंट्री लो, क्योंकि अभी मुझे इसमें बिल्कुल कंडीशन सही नहीं लग रही है और टारगेट तो मैं इसमें दूंगा ही नहीं, क्योंकि भाई इस समय तो भाई ऐसी कंडीशन है कि भाई टारगेट देने की हालत में ही नहीं हूँ। अब वो देखना पड़ेगा कहाँ से ये जो है दोबारा एक बाउंस लेता है, पुल बैक लेता है, उसके अकॉर्डिंग जो है इसमें टारगेट सेट होंगे गाइस, ठीक है। तो फिलहाल इसके कोई टारगेट नहीं है। गिर कहाँ तक सकता है, 860 का इंपॉर्टेंट लेवल है, यहाँ तक ये शेयर एक बार को आपको झपके दिखा सकता है, ठीक है। पर्सनली मुझे ये चीज़ फील होती है, बाकी let's see what happens. और कोई शेयर बचा तो मैं देखूँ। हो गाइस, तो Adani Gas भी तो है हमारे पास। हाँ भाई ये शेयर तो भाई इसने तो मतलब तबाही ही मचा दी भाई। 18 कितना था ये, 1600 के आसपास होता था ये शेयर, लाइक 1600 1700 भी गया था एक बार तो ये शेयर, है ना, 1700 गया था, कितना गया था यार ये मैक्सिमम। यहाँ पर अगर मैं देखूँ इसके लेवल्स तो 1600, हाँ 1680 तक गया था भाई, 1700 के आसपास तक गया था। एंड अब 1700 के आसपास से भाई 920 पर आके लुढ़क चुका है भाई, देख सकते हो कितनी भारी गिरावट है इसमें। तो सेम केस जैसे कि मैंने अभी पिछले वीडियो मतलब पिछले शेयर का डिस्कस किया, सेम वही मैकडी पैटर्न है, सेम वही RSI pattern है एंड वैसे ही जो है इसने सपोर्ट वगैरह ब्रेक करे हैं। ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट था इसका, मैंने पहले भी दिया था आपको कि भाई ये सपोर्ट ब्रेक नहीं होना चाहिए किसी भी हालत में, अगर ये होता तो गिरावट फर्दर कंटिन्यू रहेगी। 984 985 दिया था मैंने शायद, तो अभी ये भी ब्रेक हुआ है एंड अभी मुझे इसमें कंडीशन बहुत सही नहीं लगती है। अब जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है गाइस इसका, कहीं ना कहीं ये आपको एक बार को शेयर यहाँ की झपकी दिखा सकता है and that is somewhere around 750s के लेवल, ठीक है। एक बार को ये शेयर आपको यहाँ तक भी मिल सकता है। थोड़ा मैं इसको क्लियर बताने की पिक्चर की कोशिश करता हूँ, let wait. ओ गाइस, उससे पहले एक और सपोर्ट है यहाँ पे मैंने स्किप कर दिया गलती से, तभी मुझे लग रहा था कुछ गलत मैंने कर दिया, ठीक है। उससे पहले भी एक यहाँ पे सपोर्ट है 880s का, ठीक है। 920 के बाद 880 का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा एंड उसके बाद अगर 880 को ब्रेक करता है तब आपको जो है 750 का लेवल यहाँ पे दिख सकते हैं, ठीक है। तो ये तो थे पर्सनली जो मुझे लगते हैं यहाँ पे रेजिस्टेंस इंपॉर्टेंट सपोर्ट वगैरह, वो मैंने आपके साथ डिस्कस कर दिया। बाकी अब आपके ऊपर भाई आप कैसा अपना पैसा मैनेज करते हैं, कैसे जो है लोअर सर्किट में अपने आप का इमोशन ठीक रखते हैं। अब बात करते हैं भाई लॉन्ग टर्म की, कि अगर आप ये शेयर लॉन्ग टर्म ले आते हैं तो कौन कौन से बेहतर रहेंगे। बाकी सारे शेयर्स का मुझे पता नहीं, ओनली मैं दो की गारंटी दे सकता हूँ, एक है adani enterprise, एक है Adani Ports और एक और शेयर मैं साथ में लिख सकता हूँ यहाँ पे अडानी ग्रीन, और सॉरी Adani Power, ग्रीन नहीं Adani Power. देखो ग्रीन का मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं है, ग्रीन का तो बल्कि जब भी मैंने सर्च करने की कोशिश किया तो कुछ ना कुछ नेगेटिव मेरे को मिला है अडानी ग्रीन में, तो अडानी ग्रीन का तो नहीं मैं बोल सकता। देखो अडानी एंटरप्राइज एक अच्छा शेयर है, लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न ये दे सकता है, तो अगर आप चाहो आपके पास लॉस में तो अडानी एंटरप्राइज को रख सकते हैं। अडानी पोर्ट्स लॉस में तो अडानी पोर्ट्स को भी आप लॉन्ग टर्म के लिए ले सकते हैं बेझिझक, मतलब कोई टेंशन के बिना। एंड Adani Power अगर आपके पास है तो पर्सनली I believe कि लॉन्ग टर्म में जब EVV का काम स्टार्ट हुआ, टाटा पावर Adani Power वाले शेयर्स काफ़ी ऊपर जाएंगे पावर के सेक्टर्स, तो पर्सनली मुझे लगता है कि Adani Power भी लॉन्ग टर्म के लिए ठीक ठीक है, ये ठीक ठीक है, ये दोनों बढ़िया हैं। कंपैरिजन इन अडानी के मैं बात कर रहा हूँ, वैसे मत समझना कि भाई शेयर्स बढ़िया हैं, शेयर्स तो सारे अडानी के ऐसे हैं, बट अडानी में भी अगर कॉम्पीट करें तो वही मूर्खों में काना राजा अंधा राजा क्या बोलते थे यार, वो डायलॉग था ना यार, मूर्खों का होशियार कुछ ऐसा था ना, तो उसी उसी हिसाब से आप मानो। तो मैं ऐसा नहीं बोला अडानी के शेयर बेकार है, अडानी मूर्ख शेयर है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है, ऐसा इंटरप्रेट मत करना। अडानी के शेयर है देखो बढ़िया है, काम करते हैं, ठीक है, सब कुछ ठीक है, बट ऑपरेटर बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हैं, इसलिए पर्सनली मुझे पसंद नहीं आता अडानी के शेयर। तो बस इतनी सी बात है और कुछ भी नहीं है इसमें। गॉट it. FIIs वगैरह भी ऑपरेटर ही माने जाते हैं, आपको पता हो ना पता हो, ठीक है। तो ये ही तीन शेयर मुझे फिलहाल लगते हैं यहाँ पे, Adani port, Adani power, Adani enterprise, जो लॉन्ग टर्म के लिए आप बेझिझक उठा सकते हैं, बाकियों की मैं गारंटी नहीं ले सकता हूँ भाई, ठीक है। तो अब रोकते हुए तब तक के लिए बाय बाय। होस्ट दोस्त विशाल सुशील और टाटा।